जल्दी आओ फिर मीनू चड़िया उस जादूई पेड़ के पाथ जाती है जैसे ही वो उस जादूई पेड़ के पाथ जाती है तो उसकी टेहनी पर आखे मूनाग टिम्टिमाने लगते हैं सुन्दरवन के एक जंगल में लाड़ो और मीनू नाम की दो अनात बेहनों का वशेरा था उन दोनों बेहनों ने होसी समाला तकी एक रोज उनके पिता खेत में काम कर रहे थे की तबी अच्चानक से जोड़दार बारिश सुरू हो जाती है और बारिस की विजली उनके पिता के उपर गिर जाती है जिसके कारण उनकी मौत हो जाती है बुरे हालातों में उनकी मा पिंकी चड़िया ने खुद भूखे रहकर सिलाई बुनाई करके अपनी बेटियों का पेट पाला मगर समय के साथ भूत काल में भूखे नजर अंदाजी ने पिंकी चड़िया के सरीर की सामर्त छेन ली और उसे बीमारी के बिच्छोने पर पटक दिया और आखिर कार मौत ने पिंकी चड़िया को बीमारी के बिस्तर से निकाल कर चिता के चपत में जला दिया अपनी मा को जलता देख कर दोनों बेहने खूब रो रही थे बेदी मा कुछ बोल तो नहीं रही है क्या मा हमारे साथ लुक का छिप्पी का खेल तो नहीं खेल रही है मा इस दुनिया से चली गई लाड़ो और चाते चाते हम दोनों बेहनों को अनात और बेशहारा कर गई अनात होने का गम दोनों बेहनों के आखों से बरसात के पानी की तरह बहे जा रहा था मगर कहते हैं ना कि किसी के चले जाने से जीवन कहां रुकता है मीनु चडिया ने सिलाई बुनाई का काम समाल लिया दीदी आप ठक गई होंगी चलो चल कर खाना खालो और देखो रात भी हो चुकी है बाकी के कपड़े कल सिल लेना तु खाले मेरी बेहन अभी तो एक ब्लाउज सिलना बाकी बचा है एक ये कपड़े ही तो हम गरीब और आनात बेहनों का चूला जलने का जरिया है ठीक है तो फिर आपकी चोटी बेहन भी आपकी कपड़े सिलने में आपका हाथ बटाएगी दोनों बेहनों के बीच वसा हुआ इसने ही उनकी गरीवी की सहेली था इसी तरह पांस साल बीट गए दोनों बेहने बड़ी हो गए एक दिन उनकी पड़ोसन गोरी कौवे उनके घर आती है मीनुचडिया अरियो मीनुचडिया अंदर है क्या आजाओ गोरी मौसी देदी अंदर ही है आरे मीनुचडिया तूने मेरी बेटी का लहंगा तो सिल दिया है न क्योंकि आज ही मेरी बेटी की बरात है आरे आहां गोरी मौसी मेने सिल दिया है लेंगा भला हम बहने आज की बेटी की साधी कैसे भूल सकते है साधी में आ रही हो ना तुम दोनों बहने आरे आहां मौसी हम बरात आने से पहले पहुंच जाएंगे साधी में अरे वो तो ठीक है लेकिन जरा अच्छे से तयार होकर आना पता चले कि तुम ऐसे ही आजाओ बिना तयार हुए क्या पता बरना किसी लड़के की नजर पढ़ जाए तुम पर बरना तो इस गरीबी में तुम दोनों बहनों का ब्यात तो होने से रहा एक तो अना थोने का ठपा उपर से गरीवी की चपट मैं सच कहती हूँ मुझे तु बहुत तरस आता है तुम दोनों बहनों पर अच्छा अम्मे चलती हूँ बरात का बहुत काम बाकी है गोरी कॉबी के ये कड़बे बोल मीनू चुडिया के घर गड़ जाते हैं और उसकी आंकों के आसो उसके चहरे पर आ जाते हैं ये गोरी मौसी के मुँ में मिसरी घूलनी ही पड़ेगी जब देखो तब अपने मुँ से जहर उगलती रहती हैं ऐसा नहीं बोलते लाड़ो जाने दे साम को जब दोनों बहने बिना तयार हुए साधी में पहुंसती हैं तो एक हरी तोती उन दोनों से कहती है अरे कैसी सहेलिया हैं तुम दोनों अपनी सहेली की साधी में भी अच्छे से तयार होकर नहीं आई हैं बिना तयार हुए ही आ गई हैं ठू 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 अरे क्यों रहे करम जलियों तुम अनात बहने अपनी गरीवी का बिगल वजा कर मेरी बेटी का घर वसाने से पहले उजारना चाहती हो तुम अनात दोनों बहनों का भ्या तो होई नहीं रहा समझाओ गोरी कौभी तुम इने में तो इन दोनों बहनों को समझा भुजा कर ठक गई हूँ कि ये मेरे बेटे से भ्या कर लें माना की वो बच्चों का बाप है मगर उसकी बहू तो मर गई है ना सपनों का राज कुमार तो मिलने से रहा तुम अनात गरीब बहनों को मीनू चड़िया रोती हुई नदी पर आ जाती है जहां से वो रोजाना पानी भरती थी बस बहुत हो गया अम मुझसे इस जमाने के ताइने नहीं सुने जाएंगे इसलिए आज मैं इस नदी में कूद कर खुद को खत्म कर दूंगी जैसे ही मीनू चड़िया नदी के बीच अपना पैर बढ़ाती है नदी की तरब एक सुन्दर सब फोलों से सज़ा हुआ रास्ता बन जाता है जो नदी के बीच बने जादुई प्यड़ पर खत्म होता है ये अचानक नदी के तरब रास्ता कैसे बन गया आओ आओ मीनू चड़िया आओ इस नदी के बीचो बीच आओ मैं कबसे तुमारा ही इंतिजार कर रहा था जल्दी आओ फिर मीनू चड़िया उस जादुई पेड़ के पात जाती है जैसे ही वो उस जादुई पेड़ के पात जाती है तो उसकी टेहनी पर आँके मुनाग टिम्टिमाने लगते हैं डरो मत मीनू चड़िया मैं एक जादुई लहंगे का पेड़ हूँ और जो भी मेरी इस जादूई नदी का जुकडन है इसलिए इस नदी का पानी भी पूरी तरीके से जादूई है कहो तुम परिसान क्यूं हो जादूई पेड में और मेरी बेहन बेहत बेशहारा और गरीब है खास करके जादा खुब पूरत भी नहीं और ऐसे में हम अपना कर पाते हैं और गाउवालों से ये भी नहीं देखा जाता बो हमें हमारा ब्याना होने का ताइना देते रहते हैं फिकर मत करो मीनू चड़िया तुम इस जादूई पेड से लाल और गुलाबी दो जादूई लेहंगे उतार लो ये जादूई लेहंगा तुम्हें गहने और सुन्दर ता देगा और लाल लेहंगा तुम्हें पैसे देगा जादूई पेड पर लगे लाल और गुलाबी दो लेहंगे लेकर मीनू चड़िया घर आ जाती है लहंगे को देखकर लाड़ो चुड़िया की आँखे चमक उखती है आरे वा दीदी ये लहंगे तो बड़े लाजवाब है इस लहंगे के हकदार हम दोनों हैं मेरी बेहन ये जादुई लहंगे है जादुई लहंगे दीदी हाँ सुनो मेरे जादुई गुलाबी लहंगे जल्दी से हमें पैसे दो मीनु चुड़िया के ऐसे बोलते ही गुलाबी लहंगा हवा में उड़कर चमचमाती हुई रोसनी के साथ अपनी अंदर से पैसे देने लगते हैं जिसी देखकर दोनों बेहने हक्की वक्की हो जाती हैं अरे सचमुच दीदी उच जादुई पेड़ और नदी के दिये हुए लहंगे जादुई हैं फिर दोनों बेहने दुबारा दिये हुए जादुई लहंगे के पैसों से गरी पच्चियों की मदद करती हैं और खोसी खोसी रहने लगती हैं तो दोस्तो ये थी आज की कहानी और हाँ दोस्तो इस कहानी से ये सीख मिलती है कि पूरी बात जाने बिना हमें कोई काम नहीं करना चाहिए और हाँ दोस्तो आज का सवाल ये है कि बायू चिल की मौत कैसे हुई थी अगर आपको पता है तो कॉमेंट वक्स में लेकर जरूर बताएं और हमारे चैनल पे नहीं हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को कर दो लाइक और हाँ दोस्तो घंटी वजाना ना भूलना ताकि नई वीडियो आपके फॉन के स्केन पर हो मिलती हो मैं आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई